A jolt and then you'll die.
Hello friends, मैं डॉक्टर प्रकाश हमारे official YouTube channel Fortune Info Solution की तरफ से आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ हाजिर हुए हैं और अपडेट है Madhya Pradesh state NEET PG counselling से रिलेटेड। हमारा आज का वीडियो मध्य प्रदेश स्टेट से रिलेटेड रहेगा और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि फीस, स्टाइपेंड, बॉन्ड और क्या सीट्स हैं, कितनी डिपॉजिट अमाउंट लगती है। तो ये सारी डिटेल्स पे हमारा ये आज का वीडियो रहेगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या अपडेट्स हैं। तो फ्रेंड्स, मध्य प्रदेश एक ओपन स्टेट है NEET PG counselling के लिए और बेसिकली फर्स्ट राउंड में मोस्टली ये क्लोज्ड रहता है। ये सिर्फ वहाँ के स्टूडेंट्स जो वहाँ के डोमिसाइल है या फिर जिन्होंने MBBS वहाँ से वहाँ के किसी प्राइवेट या गवर्नमेंट कॉलेजेस से कंप्लीट की है कोर्स, उन्हीं के लिए फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग रहता है। सेकेंड राउंड ऑफ काउंसलिंग या mop up round of counselling से वो NEET PG की काउंसलिंग ओपन कर देते हैं for all students who have done MBBS from anywhere in India. तो मोस्टली फर्स्ट राउंड क्लोज रहता है, सेकंड राउंड ओपन रहता है। तो जनरली फर्स्ट राउंड के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है कि आप या तो MBBS मध्य प्रदेश के किसी मध्य प्रदेश स्टेट से किसी कॉलेज से किए हुए हो कोर्स, वहाँ मध्य प्रदेश स्टेट से आपने कंप्लीट की हो MBBS, या और सेकंड राउंड से या फिर डोमिसाइल आपकी वहीं की हो, आप वहीं के रहने वाले हो, और सेकंड राउंड से ओपन हो जाता है, ओपन टू ऑल स्टेट्स, यानी कि किसी भी स्टेट के स्टूडेंट जिन्होंने कहीं से भी MBBS किया हो इंडिया में वो अप्लाई कर सकते हैं। मध्य प्रदेश स्टेट में 2 लाख की डिपॉजिट अमाउंट रहती है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने कोर्स इंडिया से किया है, स्पेशली मध्य प्रदेश से फर्स्ट राउंड के लिए, और सेकंड या राउंड या मॉपअप राउंड जब भी वो ओपन करे तो और बाकी जितने स्टूडेंट्स हैं उनके लिए भी 2 लाख डिपॉजिट अमाउंट रहती है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। एंड जो NRI students हैं उनके लिए 10 लाख की अराउंड डिपॉजिट अमाउंट रहती है काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने के लिए। जो NRI Kota में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को जो स्टूडेंट्स फुलफिल करते हैं, जो बाहर के NRI students हैं, उनके लिए 10 लाख रुपीस डिपॉजिट अमाउंट रहती है। इंडिया में टोटल नंबर ऑफ सीट्स 37,288 है, जिसमें से MD seats 24,514 है एंड MS seats 12,774 है। मध्य प्रदेश, जैसा हमने प्रीवियस वीडियो में बताया था, मध्य प्रदेश स्टेट में टोटल नंबर ऑफ सीट्स 1482 है, गवर्नमेंट सीट्स 420 सीट्स 420 है, प्राइवेट 543 है। मध्य प्रदेश में MD के लिए 135 परमिटेड सीट्स हैं, रिकग्नाइज्ड 827 है, टोटल 962 है। MS के लिए 58 परमिटेड है एंड रिकग्नाइज्ड 462 है and total number of MS seats 520 है। इसमें ऑल इंडिया कोटा की भी सीट्स इंक्लूडेड हैं। ये अभी तक फिलहाल जितनी सीट्स हैं उसकी डेटा है। और in case first round of counselling के लिए अगर सीट मैट्रिक्स में कोई नंबर ऑफ सीट्स इंक्रीज होती हैं MD या MS में, या फिर कोई नई कॉलेजेस आती हैं, तो इसकी भी डिटेल्स हम आपको अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के थ्रू देते रहेंगे, तो बने रहिए हमारे चैनल के साथ। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों, ताकि आपको सारी अपडेट्स ऑन टाइम मिलती रहे। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर्स पे कॉल कीजिएगा अगर किसी भी तरीके की इंफॉर्मेशन अपडेट गाइडेंस की आपको ज़रूरत है, बेझिझक कॉल कीजिएगा। मध्य प्रदेश स्टेट में अराउंड 6 मेडिकल कॉलेजेस हैं NEET PG counselling के लिए। People's Medical College Bhopal, LN Medical College Bhopal, Chirayu Medical College Bhopal, Index Medical College Indore, Shri Aurobindo Institute of Medical Science Indore and RD Gardi Medical College Ujjain. और अगर कोई नई कॉलेज आती है first round of NEET PG counselling के लिए सीट मैट्रिक्स में, तो उसकी भी अपडेट हम अपने ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के थ्रू आपको देते रहेंगे। सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को दोस्तों। मध्य प्रदेश में गवर्नमेंट कॉलेजेस में 50% ऑल इंडिया कोटा से सीट्स फिलअप होती हैं एंड 50% स्टेट कोटा से। प्राइवेट कॉलेजेस में डिफरेंट कैटेगरीज होते हैं, अनरिजर्व्ड, SC, ST, OBC, और जब ओपन होती है तो एक ओपन कैटेगरी भी होती है जिसके थ्रू प्राइवेट कॉलेजेस में सीट्स फिलअप होती हैं। और एक NRI कोटा भी होता है NRI students के लिए, जो एलिजिबल हैं इस कोटा के लिए वो अप्लाई करते हैं और काउंसलिंग के थ्रू सीट्स लेते हैं। NRI कोटा की सीट्स की जो फीस है वो थोड़ा काफ़ी हाई रहती है नॉर्मल सीट्स से प्राइवेट कॉलेजेस में। स्क्रीन पर फ्रेंड्स आपको प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस की फीस स्ट्रक्चर दिख रही होगी और ये जो फीस है ये इंडियन स्टूडेंट्स के लिए है, NRI students के लिए नहीं। NRI की फीस स्ट्रक्चर अलग है। तो जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं, 6 प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनकी clinical as well as non clinical and 2 colleges Index Indore and LN Bhopal में पैथोलॉजी भी इंक्लूडेड की है हमने। तो ये सारी clinical, non clinical and pathology Jin colleges में है उन सारी की फीस स्ट्रक्चर आपको स्क्रीन पे दिख रही है। तो ये अभी तक की फिलहाल प्रीवियस ईयर की जो फाइनल फीस थी जो अभी तक है अपडेटेड ऑफिशियल साइट, वो उसकी डिटेल्स है। इनकेस फीस स्ट्रक्चर change में कुछ चेंजेस आएंगी तो हम अपने ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू ऑन टाइम आपको अपडेट कर देंगे। स्क्रीन पर फ्रेंड्स आपको गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेजेस की PG की फर्स्ट राउंड सीट काउंसलिंग से पहले जो सीट मैट्रिक्स आई थी उसकी डिटेल्स हैं। आप देख सकते हैं कि जितने भी मेडिकल कॉलेजेस हैं, government medical colleges, different branches में क्या सीट डिफरेंट कैटेगरीज में हैं, उनकी सारी डिटेल्स दी हुई हैं। स्क्रीन पर फ्रेंड्स प्राइवेट मेडिकल कॉलेजेस में क्या सीट मैट्रिक्स थी फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग से पहले, फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए एक्चुअली में फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग में डिफरेंट कैटेगरीज में कितनी सीट्स अवेलेबल थी 2020 NEET PG counselling के लिए, उसकी डिटेल्स आपको दिख रही हैं। स्क्रीन पे फ्रेंड्स आपको NRI कोटा की सीट मैट्रिक्स दिख रही है डिफरेंट प्राइवेट कॉलेजेस के लिए, क्या सीट्स अवेलेबल रहती हैं mostly first round of counselling में 2020 में फर्स्ट राउंड ऑफ काउंसलिंग के लिए क्या सीट्स अवेलेबल थी एनआरआई कोटा के लिए, जो एनआरआई स्टूडेंट्स हैं जो एलिजिबिलिटी फुलफिल करते हैं एनआरआई कोटा के लिए, उसकी डिटेल्स आपको दिख रही है। फ्रेंड्स, स्क्रीन पे आपको स्टाइपेंड दिख रही है government as well as private medical colleges के लिए मध्य प्रदेश स्टेट में। फर्स्ट ईयर में 65,000 रुपीज़ पर मंथ है, सेकेंड ईयर में 67,000 रुपीज़ पर मंथ है Indian rupees, and third year में 69,000 इंडियन रुपीज़ पर मंथ है Madhya Pradesh state NEET PG medical colleges के लिए, government as well as private. तो फ्रेंड्स, अगर आप सर्विस बॉन्ड की हम बात करें तो सर्विस बॉन्ड 10 लाख की है, और अगर आप कोर्स डिसकंटिन्यू करते हैं अपने कोर्स ड्यूरेशन के दौरान और सीट छोड़ देते हैं अपनी पढ़ाई के दौरान, NEET PG की पढ़ाई के दौरान, तो सीट लिविंग पेनल्टी जो है वो भी 10 लाख की है। Course discontinuation and seat leaving penalty 10 lakh rupees की है। अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव, हेल्पफुल, ज्ञानवर्धक और अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन पे क्लिक ज़रूर करें ताकि आपको सारी अपडेट्स ऑन टाइम हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू मिलती रहे। और किसी भी तरीके की information, update, help, counselling guidance, paid counselling guidance के लिए स्क्रीन पर दिख रहे इन नंबर्स पे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर्स पे जरूर कॉल करें। This is Doctor Prakash signing off from official YouTube channel Fortune Info Solution. Thank you.